हेलो एब्रीवन वेलकम अगीन और माई यूडियोब चैनल क्रियेटिव एन इन्फो हब तो जिस चीज का आपको बहुत टाइम से वेट था आप लोग कंटिनुसली मुसे पोच रहे थे किसका एडमिशन होगा किसका नंबर आएगा किसका नहीं आएगा कितनी रैंक पर एड है और में अगर आपको आपके मन पसंद कॉलेज नहीं मिला है आप सीट को फ्रीज करना चाहते हैं या सीट को फ्रीज करना चाहते हैं उसके लिए Please see to freeze and float वाली वीडियो मेरे चैनल पे है उसको जाके देखिए क्या क्या documents चाहिए photocopy के set कैसे arrange करने है provisional certificate का doubt था तो सारे ही चीज़े मैं already cover कर चुकी हूँ अपनी चैनल पे Please मेरी previous वीडियो को जरूर देखना एक digilocker वाली वीडियो आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी जिसमें मैंने एक बहुत ही जादे important चीज़ बताई है अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी आपने वो चीज़ नहीं की तो आपको दुबारा से एक बर school का round लगाना पड़ सकता है तो एक बर उस वाली वीडियो को भी जरूर चेक करना फाइल में क्या के चीज़े रखनी है कैसे किस किस चीज का print out लेना है सारी ही चीज़े में आपके सार शेयर कर चुकी हूँ अगर आपको कोई भी doubt है कोई query है तो आप मुसे comment section में पूस सकते है and guys thank you so much बहुत ही जगदी हम लोग 1K YouTube family complete करेंगे and then हम लोग live video किया करेंगे live session रखा करेंगे और live हम आपकी doubts को clear किया करेंगे so मैं बहुत ही slowly slowly rank list को उपर कर रही हूँ आप यहां से भी देख सकते हैं आप अपने doubts को मुसे instagram पे भी पूस सकते हैं मैं इस rank list sorry first cut off जो आई है इसकी pdf form आपको telegram पे provide करा दूँगी तो please comments में जो लोग बोलते हैं कि हमें provide करा दो pdf form वो बहां से जाके check out कर सकते हैं please उस channel को join करना मत भूलना and second thing बहुत सारे बच्चे मुसे बोल रहे थे कि दी हमें check करना नहीं आता अभी rank list निकली थी तो मैंने उसकी video आपके साथ share की थी तो बहुत सारे बच्चों का यही doubt था कि दी हम इसमें अपनी rank कैसे check करें it's okay होता है कई बच्चों को नहीं आता है it's totally okay so मैंने उस video में भी बताया था and again मैं आपको यहाँ पे बता देती हूँ कि जब आप इस pdf को open करेंगे तो इसमें उपर एक page जैसा icon दिखेगा जिसके बीच में आपको search वाला icon दिखेगा उस पे tap करना है आपको then उसमें अपना full registration number आपको type करना है and then आपको search करना है आपका registration number अगर आपका name इस list में आया होगा तो जहां भी होगा वो highlight होके orange color से highlight होके आपके सामने आ जाएगा या फिर हाँ इसमें इस बार name नहीं दिया हुए last year क्या था इसमें name भी आता था candidate का तो हम simply अपना full name type करके उसमें search कर लेते थे और हमारा आ जाता था but it's all fine यहाँ पर आपके rank list भी दी हुई है और आपको किस institute में seat मिली है वो भी दी है और आपका registration number भी दिया है तो आप डारेक्ट अपना registration number डालके हाँ पर चेक कर सकते हैं आपका registration number आपके form के उपर भी होगा और guys अब आपके rank list आ चुकी है तो अब आप सारे चीजों का print out ले सकते हैं सारे चीजों का print out in the sense form के सारे चीजों का print out जैसे आपको form का print out लेना है आपने जो fees pay की है उसका print out लेना है आपके college आपने कौन कौन से choose की है college preferences का print out लेना है आपके ये allotment जो list आई है आपके जो आप SCRT साइट को open करेंगे तो उसमें tab आएगा SCRT allotment list तो अगर आप उस पे click करेंगे तो अगर आपका number इस list में आया है तो वहाँ पे show हो जाएगा कि आपको किस college में seat मिली है आपको उसका भी print लेना है so I hope मैंने सारी चीज़े clear कर दी होंगी मैं बहुत ही जल्दी जल्दी में video shoot कर रही हूँ तो अगर कोई सा point मेरे से miss हो गया हो तो मुझे जरूर बता देना and it's totally okay कभी कुछ आप मुझे बताना कभी कुछ मैं आपको बताऊंगे इसी तरीके से हमारी YouTube family चलती रहेगी so one more thing मुझे याद आई अभी कि बहुत सारे बच्चे पोच रहे थे ये candidate category क्या लिखी हुई है तो dear इसका मुझे अभी idea नहीं है ये क्या लिखा हुआ है but मैं आपको ये चीज़ शुर्टी के साथ बोल सकती हूँ कि इसका कोई भी negative impact आपके admission पे नहीं पड़ेगा so आप इसको ignore भी कर सकते है and then second question मेरे पास आ रहा था कि अठारसो रुपे की fees कप पे करनी है तो guys जिन बच्चों का इस list में number आया है सिर्फ वही बच्चे अभी अठारसो रुपे fees पे करें अगर आपका इस list में number नहीं आया है तो आप अठारसो रुपे की जो fees है वो pay मत करो आपके पास option ही नहीं आएगा अभी वो pay करने के लिए अठारसो रुपे की जो आप fees pay करें उसका printout जरूर ले लेना और वो pay आपको करने ही पड़ेगी चाहे आपको इस institute में admission लेना है या नहीं लेना वो तो आपको pay करने पड़ेगी verification center पे जाने से पहले क्योंकि आपसे वहीं पे पूछते हैं जाते ही कि आपने अठारसो रुपे की पे की है ना अगर नहीं की होती तो वहाँ पे फिर आपको बोला जाते है कि अभी करो देन उसका प्रिंट आउट हमें लाके दो सो आई होप सारी ही पॉइंट सब कवर हो चुके है एंड मैंने 34 पेजिस तक आपको PDF भी दिखा दी है वैसे तो वीडियो में आपको इतना क्लियर ली आपका नंबर नहीं दिखेगा आप मुझे टेलीग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं इस PDF के लिए आप सारी चीजे हो चुकी हैं कवर हो चुकी हैं और आप सभी को आपके मनपसंद कॉलेज मिल गया होगा एंड गाइस कीप सपोर्टिंग कीप लविंग कीप शेरिंग मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाबाई